तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे आप MS Word में एक Wedding Resume बनाएंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक Wedding Resume बनाया हुआ है, या इसको आप बायोडाटा भी बोल सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों आज की इस वीडियो में यही हम लोग सीखेंगे कि किस तरीके से आप आसान तरीके से Wedding Resume एक बढ़िया से बढ़िया रेडी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, कंट्रोल प्लस एन से एक न्यू पेज को ओपन कर लेना है, ठीक है। न्यू पेज ओपन होने के बाद दोस्तों अब आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपको पेज की सेटिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप पेज सेटिंग अभी से नहीं करेंगे तो बाद में दोस्तों ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा पेज लेआउट का, ठीक है। मेन्यू बार में इस पेज लेआउट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट में आपको मार्जिन को सेट कर लेना है, तो मार्जिन पर आएंगे और यहाँ से दोस्तों सेकेंड नंबर पर आपको नॉर्मल का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। नॉर्मल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों ओरिएंटेशन पर आएंगे, ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट पोर्ट्रेट रहता है तो इसको पोर्ट्रेट रहने देंगे। इसके बाद दोस्तों थर्ड नंबर पर आता है हमारा पेज की साइज, तो इस पर आप क्लिक करेंगे और पेज की साइज दोस्तों आप ए फोर को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि नॉर्मली जो प्रिंट होता है वो हमारा ए फोर साइज में ही होता है, इसलिए ए फोर को सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों अब हम लोग को यहाँ पर पेज का बॉर्डर लगाना है, तो पेज बॉर्डर लगाने के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा पेज लेआउट में ही पेज बॉर्डर का, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने एक मेन्यू ओपन होगा। इसके बाद दोस्तों सबसे थोड़ा नीचे में आएंगे तो यहाँ पर आपको एक आर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब इसमें से दोस्तों अगर कोई वेडिंग आपके लिए जिस तरह का आप लगाना चाहते हैं, ठीक है, बॉर्डर, उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक बॉर्डर यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया, इसको मैं क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक हार्ट डिज़ाइन का जो हमारा बॉर्डर है वो यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। अब दोस्तों ये आपको दिखा देगा कि किस तरीके से आपका दिखेगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको इंसर्ट करने के लिए यहाँ पर ओके कर लेना है। तो देखिए इस तरीके का हमारा जो बॉर्डर है, पेज का जो बॉर्डर है वो यहाँ पर लग चुका है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दो रूलर मिलेंगे, एक वर्टिकल रूलर है और एक हॉरिजॉन्टल रूलर है। इसको दोस्तों आपको देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी गैप छूट जा रहा है, कर्सर हमारा यहाँ पर है, ठीक है। तो इसको आप क्या करेंगे, माउस की मदद से यहाँ पर आएंगे और इसको थोड़ा सा ड्रैग करके ऊपर की तरफ ले जाएंगे ताकि आपका पेज जो है वो बर्बाद ना हो, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डालने वाले हैं हेडिंग, बायोडाटा हम लोग लिख लेंगे, या आप चाहें तो रिज्यूम भी लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं डाल लेता हूँ बायोडाटा, ठीक है। और बायोडाटा डालने के बाद दोस्तों अब आप क्या करेंगे, इसको सेंटर पर लाना है, ठीक है। तो सेंटर पर लाने के लिए सबसे पहले आप होम ऑप्शन वाले चले, चले जाइए और इसको मैं माउस की मदद से सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पर साइज को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और इसे यहाँ से थोड़ा बोल्ड कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर एक सेंटर अलाइनमेंट का आपको ऑप्शन मिलेगा जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस ई। आप कीबोर्ड से भी प्रेस कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस ई जैसे प्रेस करेंगे तो देखिए ये जो आपका जो टेक्स्ट है, मैंने बायोडाटा लिखा, ये आपका सेंटर पर आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा हो गया। अब इसके बाद हम लोग यहाँ से इंटर प्रेस कर लेते हैं और दोस्तों देखिए यहाँ पर आपका सेंटर पर ही आ रहा है, तो इसको आप क्या करेंगे, यहाँ से फिर से कंट्रोल प्लस एस से लेफ्ट अलाइनमेंट पर कर लेंगे, तो अब आपका जो कर्सर है वो लेफ्ट पर आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से हम लोग को सारा डिटेल्स को फिल करना स्टार्ट करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग देखिए यहाँ पर जो टेक्स्ट साइज हम लोग इसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम लोग जो लिखेंगे, अब यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर नेम डाल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए नेम का कॉलम बना लिए, ठीक है। आप चाहें तो इसको पूरा कैपिटल में भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको एक सेमी कॉलम देना है। तो यहाँ पर जितना भी चीज़ हम लोग लिखने वाले जो भी डिटेल्स यहाँ पर रहेगा वो सेमी कॉलम दे दे के लिखेंगे। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए सेमी कॉलम क्योंकि एक सीधे लाइन में आपको दिखे तो अच्छा लगेगा, तो इसके लिए आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर जो आपका स्केल दिया हुआ है, जो रूलर दिया हुआ है, यहाँ पर दोस्तों आपको कहीं भी, जैसे मान लीजिए यहाँ फाइव लिखा हुआ है, देखिए मैं थोड़ा आपको जूम करके दिखाता हूँ, यहाँ पर फाइव लिखा हुआ है, इस पर दोस्तों आपको क्या करना है, एक बार क्लिक कर देना है। तो देखिए एक एल जैसा निशान यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। ये दोस्तों एक तरह का एक मार्क लग गया कि जब भी आप कोई भी चीज़ यहाँ पर लिखेंगे तो आपका वो सीधे लाइन में होगा, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू दिखाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया, मार्क करने के बाद अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से टैब प्रेस करूँगा तो देखिए हमारा कर्सर सीधे यहाँ पर आ गया, ठीक है। आपको कीबोर्ड से टैब प्रेस करना है तो आपका कर्सर जो आपने जहाँ मार्क किया था वो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से मैं सेमी कॉलन का सिंबल देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों मैं एक मार्क और लगाता हूँ जहाँ से मुझे लिखना स्टार्ट करना है, जिस जहाँ पर मुझे इसका नाम लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं सिक्स पर एक मार्क लगाता हूँ तो देखिए यहाँ भी एक मार्क लग गया। फिर से आपको सिर्फ टैब को प्रेस करना है और यहाँ पर जो कैंडिडेट है जिनका वेडिंग आप बना रिज्यूम बना रहे हैं उनका यहाँ पर नेम लिख लीजिए, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पर एक नेम लिख लेता हूँ, ठीक है। इस तरह दोस्तों यहाँ पर हो गया। अब यहाँ से आप इंटर प्रेस कर लीजिए, ठीक है। इंटर प्रेस करने के बाद अब दोस्तों हम लोग यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिखने वाले हैं। तो आप डीओबी आपको नहीं लिखना है, पूरा फुल में लिखना है। तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ हो गया। इसके बाद सिंपली दोस्तों आपको क्या करना है, टैब को प्रेस करना है, ठीक है। जैसे आप टैब प्रेस करेंगे देखिए कर्सर आ गया। इसके बाद सेमी कॉलन का सिंबल देंगे, फिर से आप टैब को प्रेस करेंगे और यहाँ पर उनका जो डेट ऑफ बर्थ है जिस भी फॉर्मेट में आप डालना चाहें आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर एक डाल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ हो गया। इसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों हम लोग बर्थ टाइम डालेंगे। तो यहाँ पर हो गया बर्थ और यहाँ पर टाइम, ठीक है। बर्थ टाइम हो गया, टैब को प्रेस किया, सेमी कॉलन दिया, फिर टैब को प्रेस किया और यहाँ पर कोई एक हम लोग टाइम डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया, इसके बाद ए एम, ठीक है, ट्वेल्व ए एम हम लोग कर देते हैं। इसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए। इसके बाद बर्थ प्लेस डाल दीजिए, तो बर्थ प्लेस, ठीक है। इसके बाद टैब प्रेस किया, सेमी कॉलन, फिर टैब प्रेस किया। आप यहाँ पर कोई आप जगह का नाम जहाँ भी जो आप डालना चाहते हैं, ठीक है, जिसका आप रिज्यूम बना रहे हैं उसके हिसाब से आप डाल दीजिए यहाँ पर। तो देखिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो रूलर पर मार्क लगाया था, दो मार्क लगाया था, ठीक है, एक एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो देख सकते हैं दोस्तों जितना भी सेमी कॉलन है वो एक लाइन में आ चुका है, ठीक है, कोई भी आपको इधर उधर आपको सेमी कॉलन नहीं मिलेगा, ठीक है। इसी तरह हमने देखिए ये नाम भी लिखा है, ये भी एक लाइन में आ चुका है। तो इसका फ़ायदा दोस्तों यही है, इसीलिए आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा, ठीक है। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर जो ऑप्शन है वो यहाँ पर डालने वाले हैं कॉम्प्लेक्स का, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स यहाँ डाल देते हैं, ठीक है, कॉम्प्लेक्स डाल दिया और इसके बाद टैब प्रेस किया, सेमी कॉलन डाला, ठीक है, फिर से टैब प्रेस किया। अब दोस्तों कॉम्प्लेक्स का मतलब जो होता है, जो जिसका आप वेडिंग के लिए आप बना रहे हैं उसका जो चेहरे का जो कलर है, जो फेस का कलर है वो कैसा है, तो ये है आप यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फेयर, ठीक है। इसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए और इंटर प्रेस करने के बाद अब हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं मांगलिक, अगर मांगलिक है तो यस कर दीजिएगा, ठीक है, अगर मांगलिक नहीं है तो नो कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर सेमी कॉलन और यहाँ पर हम लोग कर देते हैं नो, ठीक है, तो यहाँ से हम लोग नो, ठीक है, इंटर प्रेस कर दीजिए और इसको थोड़ा सा मैं पेज को स्क्रॉल कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी होगी, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मांगलिक हमारा हो गया। नेक्स्ट जो हमारा है वो ऑप्शन वेट का, ठीक है, कि वेट कितना है, तो आई जी एस टी वेट हमने डाल दिया, टैब सेमी कॉलन, इसके बाद वेट हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं टैब, तो यहाँ पर हम लोग डाल देते हैं एक एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। इसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए और इसके बाद दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट रहेगा वो रहेगा हाइट, क्योंकि वेट के बाद हाइट ज़रूरी है, तो हाइट हो गया, ठीक है, टैब सेमी कॉलन टैब, इसके बाद हाइट दोस्तों हम लोग यहाँ पर डाल लेते हैं, तो यहाँ पर हम लोग कर लेंगे फाइव एफ टी, पाँच फीट हो गया, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों अगर कुछ इंच में है तो आप यहाँ से फोर और यहाँ पर I N C H inch कर सकते हैं, ठीक है, इंटर प्रेस कर लीजिए। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट होगा वो होगा एजुकेशन, ठीक है, तो एजुकेशन का हम लोग कॉलम डाल लेते हैं, ठीक है। इसके बाद टैब सेमी कॉलन और सेमी कॉलन, तो जो भी आपका हाईएस्ट एजुकेशन है तो उसको आप डाल लीजिए। तो यहाँ पर मैं एक डाल लेता हूँ, ठीक है, मैंने बी ए ऑनर्स डाल लिया। इसके बाद मैं यहाँ पर इंग्लिश में डाल देता हूँ, जो भी लैंग्वेज से आपने कोर्स किया है तो उसको आप डाल दीजिए, ठीक है। तो इंग्लिश मैंने यहाँ पर डाल दिया, ब्रैकेट क्लोज कर देता हूँ और इंटर प्रेस कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट रहेगा वो है रिलीजियन, ठीक है, धर्म कौन सा है, तो यहाँ पर रिलीजियन डाल देते हैं, ठीक है, रिलीजियन। इसके बाद टैब सेमी कॉलन टैब, तो जो भी आप रिलीजन से हैं, हिंदू या मुस्लिम या आप क्रिश्चियन हैं, ठीक है, तो वो यहाँ पर आप डाल सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पर हिंदू डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए।
इसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पर ऑप्शन देंगे गोत्र का, ठीक है। तो गोत्र यहाँ पर हो गया, ठीक है। इसको टैब सेमी कॉलन टैब, तो जो भी आपका गोत्र है वो यहाँ पर आप एंटर कर लीजिए। तो सांडिल्य मैं डाल देता हूँ, ठीक है, सांडिल्य। इसके बाद इंटर प्रेस कर देता हूँ। इसके बाद गोत्र के बाद दोस्तों एक गन होता है, तो गन भी मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है, टैब सेमी कॉलन और यहाँ पर फिर से टैब, और यहाँ पर दोस्तों मैं एक गन डालता हूँ। तो मेरा यहाँ पर जो वेडिंग जिसके लिए मैं बना रहा हूँ उनका देवगन है, ठीक है, तो वहाँ पर मैंने डाल दिया। इसके बाद इंटर प्रेस कर दिया। तो ये दोस्तों हमारा अभी तक का जो उनका मेन डिटेल्स था तो वो यहाँ तक हमने फिल कर दिया। अब दोस्तों इनका हम लोग फैमिली बैकग्राउंड के बारे में यहाँ पर देंगे कि फैमिली बैकग्राउंड में कौन-कौन माता-पिता का नाम क्या है, ये इन सब के बारे में जानकारी यहाँ पर देना है, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग यहाँ पर एक क्या करेंगे, एक हेडिंग बना लेंगे फैमिली बैकग्राउंड का। तो इसके लिए आप क्या कीजिएगा, पेज लेआउट वाले ऑप्शन पर, ये इंसर्ट वाले ऑप्शन पर आप चले जाइएगा, ठीक है। ये आपको होम के मेन्यू बार में होम बटन के जस्ट बगल में आपको इंसर्ट का मिलेगा ऑप्शन। इस पर आपको एक सेव का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ से दोस्तों एक टेक्स्ट आप बॉक्स ले लीजिएगा। यहाँ आपको नहीं मिलेगा तो यहाँ भी आपको एक टेक्स्ट बॉक्स मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ से दोस्तों एक टेक्स्ट बॉक्स को आप ड्रॉ कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर इस तरीके से आप ड्रॉ कर लीजिएगा। और यहाँ पर दोस्तों मैं लिख लेता हूँ फैमिली, ठीक है, फै-, फैमिली बैकग्राउंड, ठीक है। जो फैमिली का जो भी यहाँ पर आपका डिटेल्स होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया फैमिली बैकग्राउंड, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा क्योंकि ये हेडिंग है तो इसको हम लोग सेलेक्ट करके इस तरीके से माउस की मदद से बोल्ड कर लेंगे। और यहाँ से दोस्तों अगर आप फ़ॉन्ट का स्टाइल चेंज करना चाहते हैं यहाँ से आप फ़ॉन्ट का स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और साइज़ को दोस्तों थोड़ा बड़ा कर लेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों इस तरह का आपका देखिए कट रहा है तो हल्का सा इसको आप क्या करेंगे, थोड़ा ड्रैग करके इसको नीचे बढ़ा लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, जो आपने ये टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ किया है, तो जैसे आप क्लिक इस पर कीजिएगा तो यहाँ पर एक नया ऑप्शन आपका आएगा फॉर्मेट का, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक फॉर्मेट का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस फॉर्मेट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक सेव फील का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, इस पर आपको करना है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए आप जो टेक्स्ट बॉक्स आपने लिया था वो आपको यहाँ पर कलर इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं एक टेक्स्ट कलर यहाँ पर, सॉरी जो टेक्स्ट का जो आपका जो बॉक्स है उसको मैं कलर यहाँ पर कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैंने इंटर प्रेस कर लिया, ठीक है। तो इंटर यहाँ पर मैंने प्रेस कर लिया। इसके बाद दोस्तों अब हम लोग को यहाँ पर उनका जो बैकग्राउंड है, फैमिली का बैकग्राउंड है, अब उनका डिटेल्स हम लोग को यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग फैमिली बैकग्राउंड में डाल देते हैं ग्रैंडफादर के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कॉलम देता हूँ ग्रैंड, उसके बाद फादर, ठीक है, ग्रैंडफादर हो गया। इसके बाद आप फिर से टैब प्रेस कीजिए और यहाँ पर सेमी कॉलन यहाँ पर दे दिया, ठीक है। फिर से आप टैब प्रेस कीजिए। अब दोस्तों जो भी आपका ग्रैंडफादर का नाम है उनको आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए एक डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया अर्जुन सिंह, ठीक है। इस तरह दोस्तों मैंने यहाँ पर एक डाल दिया है, ठीक है। एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बता रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आप इंटर प्रेस कर लीजिए। अब जो जिनके लिए आप बना रहे हैं उनके फादर का नाम आप डाल दीजिए वेडिंग, ठीक है। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, फादर का कॉलम बना लेता हूँ, ठीक है। टैब प्रेस करेंगे, इसके बाद सेमी कॉलम देंगे, फिर से टैब प्रेस करेंगे और यहाँ पर मैं एक नाम को यहाँ इंटर कर देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर एक नेम फिल कर दिया। इसके बाद इंटर प्रेस कर लीजिए। इंटर प्रेस करने के बाद दोस्तों अब हम लोग यहाँ पर फादर का ऑक्यूपेशन यहाँ पर फिल कर लेंगे। तो यहाँ पर फादर और ऑक्यूपेशन लिख लेते हैं, ठीक है, फादर ऑक्यूपेशन और टैब दबाएंगे, सेमी कॉलन, और यहाँ पर दोस्तों जो भी आपका फादर का ऑक्यूपेशन है जिनके लिए आप बना रहे हैं तो यहाँ पर आप डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैं अभी फ़िलहाल के लिए बिजनेसमैन डाल देता हूँ, ठीक है, बिजनेसमैन, ठीक है, इंटर प्रेस कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ये हमारा हो गया, एक मदर्स का नाम भी यहाँ पर आप डाल दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर मदर्स कर देते हैं या मदर ही रहने देते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद टैब सेमी कॉलन और मदर्स नेम में यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं श्रीमती, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप एक नाम डाल दीजिए, ठीक है। इस तरह दोस्तों हमने यहाँ पर एक मदर का भी नेम यहाँ पर फिल कर दिया है। इसके बाद एंटर प्रेस कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों ये हमारा फैमिली बैकग्राउंड का हो गया। अगर आप चाहें और भी डिटेल्स कुछ डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं अपने मन से, तो अभी मैं इतना ही रहने देता हूँ। इसके बाद दोस्तों फैमिली बैकग्राउंड के बाद अब हम लोग यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर का बनाएंगे, ठीक है। तो इसके लिए भी दोस्तों जैसे हमने यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स बनाया था उसी तरह आपको यहाँ भी लेना है। तो इंसर्ट वाले ऑप्शन पर चले जाइए, इसके बाद सेप वाले ऑप्शन पर चले जाइए। यहाँ पर दोस्तों आपको टेक्स्ट बॉक्स मिलेगा, ये टेक्स्ट ले लीजिए, टेक्स्ट बॉक्स, और इसके बाद दोस्तों माउस की मदद से आप इसको ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। माउस को आपको क्लिक रखना है और इसके बाद आपको इसको ड्रैग करना है। तो देखिए इस तरह का ड्राइंग हो जाएगा। इसके बाद माउस को छोड़ देना। तो यहाँ देखिए दोस्तों इंसर्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग डाल लेते हैं कॉन्टैक्ट, ठीक है, उसके बाद डिटेल्स, ठीक है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स ये हमारा हो गया। थोड़ा सा इसको हम लोग साइज को क्या करेंगे, होम में जाके यहाँ पर साइज़ को थोड़ा बड़ा कर लेंगे और इसको थोड़ा बोल्ड कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों उसी तरह जैसे आप माउस पे इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फॉर्मेट का ऑप्शन आ जाएगा, सेव फिल पर जाएंगे और इसको टेक्स्ट बॉक्स को कलर कर लेंगे, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ पर इंटर प्रेस कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आप एड्रेस चाहें तो एड्रेस भी डाल सकते हैं। तो एड्रेस मैं नहीं डाल के मोबाइल नंबर यहाँ सीधे डाल देता हूँ, ठीक है। तो मोबाइल ये आपका हो गया मोबाइल, मोबाइल नंबर, ठीक है। इसके बाद टैब प्रेस किया, सेमी कॉलन दिया, टैब प्रेस किया। अब यहाँ पर दोस्तों जो 10 डिजिट का आपका फ़ोन नंबर है उसको आप डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल के लिए कुछ नंबर्स यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। इसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों एक ईमेल आईडी का भी मैं यहाँ पर कॉलम बना देता हूँ। तो यहाँ ईमेल आईडी हो गया, इसके बाद आईडी, ठीक है, उसके बाद टैब प्रेस किया, सेमी कॉलन, इसके बाद टैब, और यहाँ पर दोस्तों एक ईमेल आईडी मैं डाल देता हूँ रैंडमली, ठीक है, ताकि एक एग्जांपल के थ्रू आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। यहाँ पर जीमेल डॉट कॉम, ठीक है दोस्तों, इस तरह का देखिए मैंने एक यहाँ पर ईमेल आईडी डाल दिया। आप यहाँ पर चाहें तो एड्रेस भी ऐड करना चाहें, क्योंकि अभी भी काफ़ी जगह यहाँ पर बचा हुआ है, तो चलिए यहाँ पर मैं एक एड्रेस भी डाल देता हूँ, A double D R E double S address, उसके बाद टैब, सेमी कॉलन, फिर टैब, ठीक है, फिर हम लोग यहाँ पर एक एड्रेस डाल लेते हैं, आदर्श नगर, ठीक है, उसके बाद न्यू दिल्ली, ठीक है, न्यू दिल्ली हमने यहाँ पर एक डाल लिया है और इसको मैं थोड़ा सा कैपिटल में लिख लेता हूँ, ठीक है, न्यू दिल्ली। और अगर पिन कोड है आपके पास अवेलेबल तो पिन कोड भी आप डाल दीजिए, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों देखिए हमने यहाँ पर एड्रेस भी फिल कर दिया है। अब देखिए दोस्तों हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों हम लोग को एक फ़ोटो भी यहाँ इंसर्ट करना होगा जिनके लिए हम लोग बना रहे हैं। तो फोटो इंसर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, इंसर्ट वाले ऑप्शन पर चले जाइए, ठीक है। यहाँ पर आपको शेप का ऑप्शन मिलेगा, इस शेप वाले ऑप्शन पर आके यहाँ से एक रेक्टेंगल बॉक्स आपको ले लेना है, ठीक है। तो एक रेक्टेंगल बॉक्स यहाँ से ले लीजिए और देखिए दोस्तों माउस की मदद से यहाँ पर एक रेक्टेंगल बॉक्स ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक बॉक्स ड्रॉ कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे आप इसको ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पर आपको एक फॉर्मेट का ऑप्शन निकल के आ जाएगा, ठीक है। इस फॉर्मेट वाले ऑप्शन में यहाँ पर नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा शेप फिल का, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। शेप फिल में जैसे क्लिक करेंगे तो थोड़ा नीचे आएंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पिक्चर का, इस पर आपको क्लिक कर देना। अब दोस्तों अपने कंप्यूटर में आपने जहाँ भी पिक्चर को रखा हुआ है, ठीक है, सेव करके, तो वहाँ से आप चले जाइए। तो जैसे कि मैंने डेस्कटॉप पर एक पिक्चर रखा हुआ है तो इसको मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ इंसर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इंसर्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए ये आपका पिक्चर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब इसको चाहें तो थोड़ा सा आप इसको एडजस्ट करना चाहें तो माउस की मदद से इसको आप थोड़ा कम छोटा बड़ा कर सकते हैं ड्रैग करके, ठीक है। तो इसको दोस्तों मैं इतना पर छोड़ देता हूँ। अब देखिए दोस्तों इसका अगर बॉर्डर देना है, इस फोटो का अगर आपको बॉर्डर देना है तो इसके लिए आप क्या कीजिएगा, शेप आउटलाइन का ऑप्शन मिलेगा। पहले आप इसको माउस से सेलेक्ट कर लीजिएगा और शेप आउटलाइन पर आइएगा और यहाँ पर दोस्तों पहले आप क्या कीजिए, जो आपका आउटलाइन है इसको थोड़ा अगर आपको मोटा करना है तो देखिए यहाँ से थोड़ा मोटा कर लीजिए, ठीक है। और इसके बाद फिर से आप शेप आउटलाइन पर आइए, जो भी कलर देना चाहते हैं इसको आप यहाँ से कलर दे सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर रेड कलर सेट कर दिया, तो देखिए ठीक है, आप जो भी अपने क्रिएटिविटी से कलर देना चाहें आप दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अब हम लोग इसको थोड़ा और भी डेकोरेट करेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हमने हेडिंग दिया था बायोडाटा, तो इसको हम लोग माउस से सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। आप इसको दो तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। इस पर अगर आप माउस से डबल क्लिक करेंगे तो देखिए सेलेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद दोस्तों इस पर हम लोग थोड़ा अंडरलाइन कोई दे देते हैं ताकि देखने में अच्छा लगे। तो देखिए अंडरलाइन हो गया। इसके बाद दोस्तों अगर इसको आप कलर करना चाहें तो कलर भी कर लीजिए टेक्स्ट को, तो ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर टेक्स्ट को कलर कर लिया है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए ये इतना सारा हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको भी अगर आप चाहें तो इसको कलर कर सकते हैं। तो इसको आप मान लीजिए इसको आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर इसको कोई एक कलर हम लोग दे देते हैं ताकि थोड़ा देखने में अच्छा लगे, ठीक है। जो भी आप कलर देना चाहें यहाँ पर अगर आप मोर कलर्स में आएंगे तो आपको और भी यहाँ काफ़ी कलर्स मिल जाएंगे। तो इसको भी आप सेलेक्ट करके यहाँ से ओके करके दे सकते हैं। तो देखिए इस तरीके का हमारा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ भी हम लोग इसको और भी जितना बचा हुआ है इसको भी कलर कर लेते हैं। तो देखिए इसको भी हमने सेलेक्ट किया और यहाँ से हमने कलर कर लिया। अगर आप चाहें तो अलग-अलग सबका कलर दे सकते हैं, जैसे ये फैमिली बैकग्राउंड है तो इसका अलग कलर दे सकते हैं। तो इसको भी सेलेक्ट करके यहाँ से आप कलर पर ऑप्शन पर जाके यहाँ से जो कलर आपको रखना है इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ भी है, ठीक है, तो इसको भी आप माउस की मदद से सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद इसका भी एक कलर हम लोग यहाँ पर सेट कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब इसमें दोस्तों अगर आप साइज़ को बड़ा करना है, क्योंकि देखिए यहाँ पर काफ़ी सारा जगह बच गया है, तो अगर आप साइज़ को बड़ा करना चाहें तो साइज़ भी बड़ा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको कंट्रोल प्लस ए से इसको सेलेक्ट कर लेना है, तो ये सारा आपका सेलेक्ट हो जाएगा। या आप इसको स्पेसिफिक अगर साइज़ को बड़ा करना चाहते हैं तो यहाँ से आप स्पेसिफिक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ तक मैंने मान लीजिए यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया और साइज़ मुझे बड़ा करना तो यहाँ पर जाएंगे टेक्स्ट साइज़ पर, इस पर क्लिक करेंगे तो साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए है ना, तो इस तरीके से दोस्तों आप अपना अनुसार इसको क्रिएटिविटी से बना सकते हैं। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका प्रिंट प्रीव्यू कैसा लगेगा। प्रिंट होने से पहले प्रिंट प्रीव्यू हम लोग देखते हैं, तो ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपको ऑफिस बटन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद नीचे में आप आएंगे तो एक प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको थर्ड नंबर पर एक प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा प्रिंट प्रीव्यू है, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों जब हमारा प्रिंट होगा तो ये कुछ इस तरीके का दिखाई देगा, ठीक है। प्रिंट प्रीव्यू दोस्तों आपको देखना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप नहीं देखेंगे तो आप प्रिंट जब निकालेंगे, मान लीजिए उसमें कुछ गड़बड़ था या कोई भी आपको टेक्स्ट को चेंज करना था, ठीक है, तो वो आपका दोस्तों ख़राब हो सकता है, है ना। तो प्रिंट होने के बाद दोस्तों प्रिंट भी बर्बाद हो जाएगा। इसीलिए प्रिंट करने से आप पहले आप प्रिंट प्रीव्यू को जरूर चेक कर लें, ठीक है, कि सारा चीज़ आपने जो इन्फॉर्मेशन दिया है वो सही है कि नहीं, और अगर इसमें कुछ सुधार करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ से आप क्या कीजिए, क्लोज प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक कीजिए। तो देखिए ये हमारा क्लोज हो गया, ठीक है। अब दोस्तों इसको पहले मैं हम लोग सेव कर लेते हैं। तो सेव करने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेव का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। और अगर आप कंट्रोल प्लस एस कीबोर्ड से प्रेस करते हैं तो आपके सामने एक इस तरह का बॉक्स आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो फाइल का नाम है यहाँ पर आप दे दीजिए, तो बायोडाटा ऑफ पूजा, ठीक है। इस तरह करके मैंने यहाँ पर फाइल का नाम दे दिया। इसके बाद दोस्तों जहाँ भी आप सेव करना चाहते हैं, मान लीजिए मुझे डेस्कटॉप पर सेव करना है तो मैं डेस्कटॉप पर सेलेक्ट करके और यहाँ पर मैं सेव कर लूँगा, ठीक है। तो देखिए हमारा जो ऊपर में यहाँ पर टाइटल बार में ये जो हमारा फाइल नेम है बायोडाटा पूजा नाम से सेव हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों यही था, देखिए बहुत आसान है बनाना, आप भी जरूर बनाइएगा घर पर, ठीक है, अपने computer में MS Word पर बनाइएगा और इसको दोस्तों बनाना बहुत ही ईजी है, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.